आज भी जब सर्द रात को तेज़ हवाएं चलती हैं, मुझे नींद नहीं आती। वो रात भी बड़ी सर्द और वहशतनाक थी। वादी की यख बस्ता हवाएं घर के बंद दरवाज़ों से सर फोड़ रही थीं। कमरे में आते ही दांत सुलग रहे थे और नरम गरम बिस्तर पर मेरे भाई शहाब के दोनों बच्चे अपनी माँ के साथ लेटे हुए सो रहे थे। रात के दो बज चुके थे, लेकिन भाई जाग रहे थे। मुझे बराबर वाले कमरे से इनके टहलने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। इत्तफाक था कि मुझे भी नींद नहीं आ रही थी और भाई के कदमों की आहट मेरे दिल में घबराहट पैदा कर रही थी। ये आज रात की बात ना थी, अरसे दराज से मेरे भाई का यही मामूल था। जब सारी मखलूक सोई होती वो जाग रहे होते और अपने कमरे में टहल टहल कर माजी की यादों में मसरूफ़ रहते। मैं जानती थी कि ऐसा किस वजह से है और किसकी यादें इनको शब भर सोने नहीं देती। वही जो मर कर भी इनकी यादों में ज़िंदा थी, महकते गुलाबों की मानद तरोताज़ा थी। इस ज़ालिम की रूह ने हम दोनों बहन भाइयों के अंदर बसेरा कर लिया था और वादी की तेज़ हवाओं के साथ वो हमको जगाने आ जाती थी। उन दिनों हमने बीए का इम्तिहान दिया था। कोई मसरूफियत ना होने के सबब हम बहन भाई बोर हो रहे थे। तभी वालदा ने कहा कि मामू के पास चले जाओ। हमारे मामू स्वात में कई बागों के मालिक थे। इनके पास कई ट्रक भी थे जिस पर वो अपना माल लोड करके शहर ले जाया करते थे। बस से उतरकर हम गांव के टेढ़े मेढ़े मगर सरसब्ज़ शादाब रास्तों पर तेज़ी से दौड़ रहे थे। मुद्दत बाद हम दोबारा इन खूबसूरत रास्तों को देख रहे थे। सेब, खुबानी और माल्टों के दरख्त महक रहे थे। चारों तरफ रंग बिरंगे फूल खिले हुए थे। फितरत अपने पूरे अरूज पर थी और मैं सोच रही थी कि गांव कितना खूबसूरत है, हमारे शहर में क्या रखा है। गाड़ियों का शोर-गुल, कारखानों का जहरीला धुआं, जहां ज़िंदगी मशीन जैसी थी और इस जन्नत जैसी वादी में ना ट्रैफिक का शोर, ना धुआं और ना मशीनों की गड़गड़ाहट। जब हम बागों से घिरे हुए मामू के खूबसूरत घर के सामने पहुंचे, उस वक्त दिन के ग्यारह बज रहे थे। मैं तो दौड़ती हुई नानी अम्मा के पास चली गई जो बरामदे में बैठी हुई थीं, जबकि भाई शहाब मुमानी को सलाम करने किचन पहुंचे। मुमानी ने बचपन में शहाब भाई को गोद लिया था और तीन साल बाद जब वो एक बेटी की मां बन गईं तो वालदा शहाब को वापस ले आई थीं। ताहम शहाब अब भी मुमानी को अपनी माँ के जैसा चाहता था। किचन से खाने की इश्तिहा अंगेज़ खुशबुएं आ रही थीं और जो खाना बना रही थी, भाई शहाब के ख्याल में वो भला मुमानी जान के सिवा और कौन हो सकता था। इनकी पुश्त दरवाजे की तरफ थी। सुर्ख शाल ओढ़े हांडी में चम्मच चला रही थी। शहाब इसे मुमानी ही समझा था, हालांकि वो इनकी साहबजादी राबिया थी जो कदो कदामत में अपनी माँ जैसी हो चुकी थी। लेकिन हम तो बहुत सालों बाद यहाँ आए थे। इस दौरान राबिया बड़ी हो चुकी थी। ये तो ख्याल ही ना रहा था। तभी भाई ने मुमानी अम्मी करके पीछे से अपनी बाहों में इसको ले लिया।
घबरा कर राबिया मुड़ी तो भाई को तो पसीना आ गया, जैसे बिजली का करंट लग गया और वो बुखला कर पीछे हट गए। सुर्ख शाल फिसल कर राबिया के कंधों से गिर गई। धानी लिबास में इसका बदन थर थर कांप रहा था। भाई की इस अचानक हरकत से वो बेचारी तो डर गई थी। ज़रा सा संभली तो होश आया। सामने एक नौजवान को खड़ा पाया। इसकी आंखों में बहुत गुस्सा था। भाई भी बुखला कर किचन से बाहर निकल आए। सामने से इनको मुमानी आती दिखाई दी। अब शहाब इनको कैसे बताते कि क्या हादसा हुआ है कि अब वो अंदर कदम रखने की भी हिम्मत नहीं कर रहा था। राबिया के होश संभालने के बाद इसकी हमसे ये पहली मुलाकात थी। इसकी निगाहों में हर वक्त गुस्सा रहता था, क्योंकि शहाब से गलती ही ऐसी सरजद हुई थी। यही वजह थी कि राबिया ने इसके बाद ख़ुद को शहाब भाई से दूर रखा। शायद वो भैया को कोई बुरा इंसान समझ चुकी थी। वो तो अब इनके सामने आने से भी डरने लगी थी। इंसान जब ज़्यादा किसी से दूर रहने की कोशिश करता है ना, तो ये दूरी इसकी कशिश को और बढ़ा देती है। भाई के साथ भी यही हुआ। जिस कदर राबिया इनसे दूर रहती, उतनी ही वो इनको अच्छी लगती। वो इसको अक्सर दूर से ही देखते रहते कि अपनी माँ से हंस हंस कर कैसे बातें करती है। तब इसकी मुस्कुराहट इसके हुस्न में चार चांद लगा देती थी। मेरे मामू की ये इकलौती साहबजादी थी। इतनी प्यारी थी कि इसकी हंसी हमारे दिलों में उजाला कर जाती थी। लेकिन जितने दिन हम स्वात में रहे, शहाब भाई अपनी इस कज़न से बात करने को तरसते रहे। इसका गुस्सा किसी सूरत कम ना होता था। घर में हंसी खुशी का माहौल ना बन सका। शहाब के होते तनाव की सूरत रहने लगी। तभी शहाब भाई सुबह सवेरे उठकर मामू जान के साथ ट्रकों के अड्डों पर चले जाते। दोपहर को अगरचा सब एक ही दस्तरख्वान पर खाना खाते, लेकिन राबिया उस वक्त भी प्लेट में खाना डालकर अपने कमरे में चली जाती थी। एक दिन तो मैं ये देखकर हैरान रह गई कि राबिया के कमरे में बेहतरीन शायरी अदब मौजूद है। हमारा ख्याल था कि वो गांव की अनपढ़ लड़की है, इसको भला इल्म अदब से क्या सरोकार, लेकिन हमारा ख्याल गलत था। मुमानी दिन भर घरेलू बखेड़ों में मसरूफ़ रहती थीं। मामू दिन रात कारोबार में मगन होते थे। मैं नानी अम्मा के पास घुसी रहती, नहीं तो राबिया से बातें करती। यूँ शहाब भाई यहाँ आकर तन्हाई का शिकार हो गए। वो सारा दिन वादी में आवारा घूमते और पछताते कि अंधाधुंध राबिया को मुमानी समझकर गले मिल गए और अब ये लड़की इनको तो सफाई का मौका ही नहीं दे रही थी, मगर नाराज़ रहकर मुसलसल सज़ा दिए जा रही थी। मगर फिर खुदा ने इन्हें सफाई का मौका फराहम कर ही दिया। एक रोज़ जब आसमान पर बादल छाए हुए थे, शहाब भाई बाग में गए। वहाँ राबिया कुर्सी डाले बैठी थी, हाथ में किताब थी। दफ़तन बूंदा बांदी शुरू हो गई। यकदम बादल ज़ोर से गरजा। वो चौंक कर उठी। तभी भाई ने कहा, डरो मत, बिजली यहाँ नहीं गिरने वाली।
बिजली का क्या भरोसा। राबिया ने जवाब दिया तो मेरे भाई को अपनी सफाई में कुछ कहने का मौका मिल गया। माफ़ी चाहता हूँ, उस रोज़ मैं आपको पुश्त से मुमानी समझा और आप तो जानती हैं कि मैं इनको माँ का दर्जा देता हूँ, इसलिए उस रोज़ गलती में आपको थाम लिया। वो बोली, छोड़िए, आइंदा चेहरा देख लेने के बाद ही किसी को थामिएगा। तो आपने मुझे माफ़ कर दिया क्या? बारिश शुरू हो गई है, अंदर चलें। इसने माफ़ी की बात को नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन भाई के साथ कदम ब कदम चलती हुई घर के अंदर आ गई तो महसूस हो गया कि माफ़ी को कबूल कर लिया गया है। थोड़ी देर बाद वो चाय का कप लेकर आ गई। भाई ने कप ले लिया। उस रोज़ इनके दरमियान अजनबियत की दीवार गिर गई। अब शहाब भाई जब मामू के साथ दोपहर को घर लौटता, इसकी आंखों में इनके लिए इंतज़ार के चिराग रोशन होते। भाई तो इतने खुश थे कि आलम बेदारी में ही ना जाने कितने ख्वाब देख डाले। हम दो माह से ज़्यादा मामू के घर ठहरे थे। तभी अम्मी का ख़त आ गया कि अब आ जाओ, हम तुम्हारे लिए उदास हैं। जब हम वापस चलने को हुए, मैंने राबिया की तरफ देखा, वो बेहद उदासी से शहाब भाई की तरफ देख रही थी। मैं और भाई काफ़ी दिन उदास रहे और स्वात में गुजारे हुए दिनों की बातें याद करते थे। तीन माह गुजरे थे कि मामू के गांव से किसी रिश्तेदार की शादी का कार्ड आ गया। भाई कार्ड पाकर तो निहाल थे कि फिर से गांव जाने का बहाना हाथ आ गया था। हमारे घर से भाई ही जा सकते थे, सो वही शादी में शिरकत के लिए गए। ये दूसरे मामू के बेटे की शादी थी। गांव में शादियां सादगी से होती हैं, लेकिन उस घर में ये पहली शादी थी, सो शादी धूमधाम से हो रही थी। शहाब भाई इस बार छोटे मामू के मेहमान थे, इन्हीं के घर ठहरे थे। मेहंदी वाली रात आ गई। छोटे मामू के घर से लड़कियां चलीं तो दूल्हे के छोटे भाई ने शहाब भैया से कहा कि तुम भी चलो। गांव के रिवाज के मुताबिक लड़कियां अकेली घर से नहीं निकलती थीं, लिहाजा ये दोनों इनके साथ मगर इनसे थोड़ा सा आगे चलते जा रहे थे। दो चार घरों के बाद लड़कियां राबिया के घर आ गईं। इसको भी साथ लेना था। रात अगरचा चांदनी थी, लेकिन बादलों की वजह से कुछ अंधेरी थी। राबिया को साथ लेकर लड़कियां बाहर आईं। राबिया ठहर कर अपनी चादर दुरुस्त करने लगी। जब इसने चादर को अच्छी तरह ओढ़ लिया तो शहाब ने इसके चेहरे पर नज़र डाली। वो इनकी तरफ देख रही थी। तब शहाब को लगा जैसे वो इन्हीं की वजह से बहाने से ठहर गई थी। वो चंद मिनट ठहर कर भाई को देखती रही। लड़कियां आगे निकल गईं तो अदील की आवाज़ आई, यार शहाब चलो भी, अब क्या कर रहे हो? शायद इनकी चप्पल टूट गई है। शहाब भाई ने घबरा कर बहाना किया। राबिया को भी एहसास हुआ कि वो लाशऊरी तौर पर एक दूसरे की खातिर चंद लम्हों के लिए रुक गए थे। तभी वो दौड़ती हुई जल्दी से लड़कियों के झुरमुट में दाखिल हो गई। लड़कियां दुल्हन को घेरे हुए थीं और मेहंदी लगाए जा रही थीं। बेइख्तियार शहाब ने अपना हाथ राबिया के सामने कर दिया।
मेहंदी का थाल इसके सामने रखा था। इसने उंगली से भाई की हथेली पर मेहंदी लगा दी। वो रात शहाब भाई की ज़िंदगी की एक यादगार रात थी। जब ये दोनों रिश्तेदार लड़कियों को हुजरे में पहुंचा कर आए तो राबिया का चेहरा भी आंखों में था, क्योंकि इसने बहुत खूबसूरत कपड़े पहने हुए थे और सब लड़कियों से अच्छी लग रही थी। शादी की तकरीब ख़त्म हुई तो इसका बड़े मामू के घर जाना हुआ, जहां राबिया से सेब की बाग में मुलाकात हो गई। शहाब भाई ने इसे बता दिया कि वो कल वापस जा रहे हैं। राबिया ने इन्हें बताया कि अम्मी जान कहती हैं, जो घर दामाद बनेगा मैं उसी से बेटी की शादी करूँगी और इसका पुलिस इंस्पेक्टर होना भी शर्त है। शहाब, क्या तुम ये शर्त अपने वालिदैन से मनवा नहीं सकते? कहीं ऐसा ना हो कि हम इस शर्त की भेंट चढ़ जाएं। ये कहते हुए इसकी आंखों से आंसू बह निकले। भाई ने कहा, मैं वादा करता हूँ राबिया, हर कीमत पर यह मुलाजमत हासिल करूँगा। शहर आकर भैया ने अब्बू से कहा कि पुलिस में नौकरी करना चाहते हैं, रिश्वत भरें या सिफारिश करवाएं, जिस तरह भी हो इसको पुलिस इंस्पेक्टर बनवा दें। वालिद ने काफ़ी कोशिश की, दूसरे महकमों में तो अच्छी मुलाजमत मिल सकती थी, लेकिन पुलिस के महकमे में नहीं मिल सकी। अम्मा भी राबिया को बहू बनाने पर खुश थीं। वालिद साहब भी राज़ी थे। वो मामू के घर रिश्ते का अंधिया लेकर दो तीन बार गए थे, लेकिन मुमानी की अजीब शराइत के सबब बात ना बनी। पुलिस की मुलाजमत दिलवाना अब्बू के बस की बात ना थी। वालिद, वालदा और नानी ने मिन्नत समाजत करके मुमानी से ये शर्त हटवाई, मगर घर दामाद वाली शर्त पर वो बदस्तूर अड़ी रहीं। कहा कि मेरी एक ही बेटी है, इसको तो खुद से कभी जुदा नहीं करूँगी। दरअसल ये तो मुमानी का सिर्फ बहाना था, वो इसी बहाने हमें टालना चाहती थीं। इधर वालिद साहब को ये शर्त मंजूर ना थी और घर दामाद बनने पर तो भाई भी तैयार ना थे। वो क्यों कर बुढ़ापे में अपने वालिदैन को छोड़ देते और मामू के घर जाते। मामू मुमानी खामोश थे तो हमने यही समझा कि वो कुछ और मिन्नत समाजत करवा कर ये रिश्ता हमी को देंगे। भाई वहाँ जाते मुमानी उसी तरह से प्यार से मिलती, लेकिन अंदर ही अंदर उन्होंने बेटी का रिश्ता एक नहायत दौलतमंद सरदार के यहाँ तय कर लिया था, जिसकी हवा भी हम में से किसी को लगने न दी और शादी की तैयारियाँ उन्होंने शुरू कर दीं। अब जब भी शहाब भाई मुमानी के घर जाते, वो ख़ुद तो पुरजोश अंदाज से मिलती, लेकिन राबिया बहुत परेशान नज़र आती। वो खिंची खिंची रहती और पहले की तरह न मिलती। इन्हीं दिनों शहाब भाई ने राबिया को रेशमी कपड़ों में गोटा किनारी टांगते देखा। मुमानी भी फुर्सत के वक्त कुछ ऐसे ही काम करती नज़र आईं। शहाब भाई को तो खुशगुमानी हो गई कि भाई की और राबिया की शादी की तैयारियां हो रही हैं। ताहम वो हैरान थे कि राबिया की गुलाबी रंगत मांद क्यों पड़ती जा रही है। इसकी स्याह आंखों के गिर्द धुआं सा मंडलाता रहता था। एक रोज़ भाई को इससे बात करने का मौका मिल गया।
भाई ने राबिया को खिंचे खिंचे रहने का सबब पूछा, वो चुप रही। भाई ने सवाल किया कि तुमको क्या परेशानी है, क्यों उदास रहने लगी हो? राबिया ने कोई जवाब ना दिया। शहाब भाई ने बिल आखिर मुमानी से ही पूछ लिया कि राबिया क्यों खफा है और आप क्यों कपड़ों पर गोटा किनारी लगा रही हैं, जबकि शायद वो मेरे साथ शादी करने पर खुश नहीं है, इसीलिए तो मुझसे बात भी नहीं कर रही। मुमानी ने चौंक कर कहा, तुम्हारे साथ शादी? ये तुमसे किसने कह दिया? इसकी शादी तुम्हारे साथ तो नहीं हो रही बेटे, इसकी शादी हम दूसरी जगह कर रहे हैं, क्योंकि मैंने तो तुम्हें बचपन में गोद लिया था ना, इस लिहाज से राबिया तुम्हारी बहन है। ये सुनकर शहाब भाई को तो चक्कर आ गया और इसका टांगों पर खड़ा रहना मुश्किल हो गया। वो उसी वक्त घर चला आया। इसके बाद उस पर क्या गुजरी ये तो एक अलग वाकया है, लेकिन जो राबिया पर बीती वो भी किसी क़यामत से कम नहीं था। सवाद वगैरह के रिवाज बहुत सख्त हैं। राबिया तो मामू मुमानी के सामने बोल नहीं सकी और ब्याह कर सरदार साहब के घर चली गई, इनकी बहू बनकर, लेकिन एक ऐसे किले में कैद कर दी गई जिसकी दीवारें बहुत ऊंची थीं कि वहाँ परिंदा भी पर नहीं मार सकता था। वो सख्त पाबंदियों में जकड़ी गई थी। इसको मैके आने तक की इजाज़त नहीं थी। इस सूरत हाल से घबरा कर वो बीमार पड़ गई। सरदार साहब का घराना सख्त रवायात का पाबंद था। यहाँ ना कोई किसी को पैगाम भेज सकता था और ना ख़त लिख सकता था, ना कोई रिश्तेदार घर की औरतों से मिलने के लिए जा सकता था। शादी को साल गुजर गया। उन्होंने राबिया को मैके ना भेजा। अब तो मुमानी का जी भी घबरा गया कि ये कैसे घराने में मैंने बेटी दे दी है कि जिसको ख़त तक लिखने की इजाज़त नहीं है। मामू राबिया से मिलने के लिए जाते थे, लेकिन बाहर से ही मर्दों से मिलकर और खैर खैरियत दरियाफ़्त करके आ जाते थे। अव्वल तो वो बेटी से मुलाकात करवाते ही नहीं थे। अगर मामू मिन्नत समाजत करते तो मुलाकात होती भी तो सिर्फ लम्हा भर की। दूर से वो सलाम करती और किले के अंदर कहीं गुम हो जाती। वो अपना हाल अहवाल तक वालिद को ना बता सकती थी। एक दिन का जिक्र है कि सरदार साहब अपने बेटे के साथ ज़मीनों के मामला देखने गए हुए थे कि वहाँ तहसीलदार तशरीफ़ ले आए। उन्होंने सरदार साहब का पूछा। मुलाजिम ने बताया कि वो ज़मीनों पर गए हैं। मुलाजमा ने राबिया को बताया कि तहसीलदार साहब फ़लाँ गांव से आए हैं, वो सरदार साहब का पूछ रहे थे। राबिया ने जब गांव का नाम सुना तो उठ बैठी। ये तो इसके अपने वालिदैन के गांव का आदमी था। वो बेकरार होकर हुजरे से निकली और मर्दाना हवेली में आ गई। उस वक्त तहसीलदार अपने घोड़े पर सवार हवेली की दीवार के पास से गुजर रहा था। घोड़े की पुश्त पर सवार होने की वजह से इसकी पगड़ी का शिमला हवेली की दीवार के ऊपर से नज़र आ रहा था। राबिया हुजरे की छत पर चढ़ गई और वहाँ से कमरे की खिड़की से आवाज़ दी, भाई ज़रा ठहरिए तो। उस शख्स ने अपना घोड़ा ठहराया और पूछा, क्या बात है बीबी? वो नहीं जानता था कि इसको पुकार कर रोकने वाली इस घर की मुलाजमा नहीं बल्कि बहू है।
आप फ़लाँ गांव के हो जी? हाँ। अच्छा, तो मेरा ये पैगाम नसीम खान को पहुंचा देना। इनको कहना कि तुम्हारी बेटी कहती है कि मैंने क्या कसूर किया था जो आपने मुझको इस किले की ऊंची दीवारों में कैद करवा दिया है। मुझे ये दौलत सोना रुपया नहीं चाहिए। मैं उदास हूँ, बहुत उदास। जल्दी से आकर मुझे अपने साथ ले जाओ। एक लम्हे की बात थी जिसको सुनकर तहसीलदार साहब ने अपना घोड़ा आगे बढ़ा दिया, लेकिन ये बात सारे इलाके में फैल गई कि तहसीलदार साहब से छोटे सरदार की बीवी ने बात की है। सरदार और इसका बेटा जब घर आए तो मुलाजमीन ने ये बात इनकी गोश गुजार कर दी। उन्होंने राबिया से पूछा, क्या तुमने तहसीलदार को रोका था जब वो घोड़े पर यहाँ से गुजर रहा था? जी हाँ, राबिया ने जवाब दिया। तुम्हें ऐसा करने को किसने कहा था? तुमने क्यों किया? मैंने तो बस अपने वालिद को पैगाम भिजवाया है कि वो आकर मुझको यहाँ से ले जाएं, क्योंकि मैं इस कैद से दिल गिरफ्ता और उदास हो गई हूँ। सरदार ने तहसीलदार को बुलवा कर पूछा कि तुमने मेरे घर की खातून से क्या बात की थी? तहसीलदार ने भी वही बात दोहरा दी जो राबिया ने कही थी। सरदार साहब को यकीन आ गया कि इनकी बहू का तहसीलदार से कोई ऐसा वैसा मामला नहीं था और इसने महज पैगाम भिजवाने की खातिर उस शख्स से कलाम किया था। ताहम ये बात भी इनके नज़दीक कम जुर्म ना थी। तहसीलदार चूँकि कसूरवार ना था, लिहाजा इसको सज़ा देना बनता ना था। इस तरह तो और भी बदनामी हो जाती, लेकिन राबिया के लिए सज़ा तजवीज़ हो गई थी। घर की बुज़ुर्ग ख़वातीन ने राबिया की सिफारिश में बोलना चाहा तो सरदार ने कहा कि मैं जानता हूँ कि राबिया के तहसीलदार से कोई मरासिम नहीं है। पैगाम देने का ये तरीका लेकिन मेरे लिए काबिल बर्दाश्त नहीं है। ये तो बेगैरती की अलामत है। आज अगर मैंने बहू की इस गलती को दरगुजर कर दिया, इकतालीस घर की और ख़वातीन भी गैर मर्दों से बात करने की जसारत कर सकती हैं। इस वाक़ये के एक हफ़्ते बाद सरदार ने अपने इलाके में मुअज़्ज़िज़ीन में मनादी करा दी कि फ़लाँ जगह मेरे डेरे पर जमा हो जाना। मुकर्ररा वक्त पर जब वो लोग जमा हुए तो राबिया को इनके बीच लाया गया और सबके सामने इसको फ़र्द जुर्म सुना दी गई और सज़ा पर फ़ौरन अमल दरामद भी करवा दिया गया। इसकी लाश को जलाकर इसकी राख पहाड़ी इलाके में बहा दी गई, क्योंकि लोगों के नज़दीक ऐसी औरतों की यही सज़ा होनी चाहिए थी। मामू जब अपने कारोबारी कामों को निपटाकर सरहद से लौटे और राबिया से मिलने गए तो वहाँ इनकी बेटी की बजाय इसकी दर्दनाक दास्तान की बाज़ गुश्त इनको सुनने को मिली। वहाँ राबिया थी कहाँ जो इनको मिलती। जहाँ पूरे इलाके के लोग एक जैसी सोच के हामिल हों, वहाँ बेचारे मामू इनका क्या बिगाड़ सकते थे। मामू तो बस आहो बका करते और रोते रह गए और मुमानी तो बेटी की मौत का सुनकर गश खाकर गिर गई। अब वो कहती थी कि मैंने दौलतमंद दामाद की लालच में अपनी बेटी को कुर्बान कर दिया।
मामू मुमानी का गम अपनी जगह, लेकिन मैं और शहाब भी इस वाक़ये के सदमे से दहल कर रह गए थे। आज भी हम इस सदमे को नहीं भुला सके। जब रात की वीरानी में यख बजता हवाएं पहाड़ों से टकराती हैं तो हमको यही महसूस होता है कि वो राबिया की बेगुनाही का मातम कर रही हैं।